Hello friends, so last class तक हमने Government of India Act 1919 cover कर लिया और आज से हम लोग Simon Commission शुरू करेंगे। और आज हमारी Historical Background, जो Indian Polity का Historical Background हमने शुरू किया था, उसका आज the end हो जाएगा और आज हम हमारे वाई पार्ट को आंसर करेंगे। मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं KNOWLEDGE SOUP UPSC। हाँ, तो Simon Commission आता है आपका 1927 में। तो ये कमीशन क्यों बनाई जाती है, इसका आंसर है the Government of India Act of 1919, जिसमें एक प्रोविज़न थी कि उसके 10 साल पूरे होने पर एक कमेटी बनाई जाएगी, एक कमीशन आएगा, वो उसको रिव्यू करेगा कि उसमें कौन-कौन से ड्रॉबैक्स थे। All right, so for that purpose Simon Commission was made. So होता क्या है एक्चुअल में, वो 10 साल पूरे होते नहीं हैं। Government of India Act 1919, उसमें आप अगर 10 साल जोड़िए तो 1929 होता है, मगर 2 साल पहले ही ये कमीशन को बना दिया गया इस पूरे एक्ट को रिव्यू करने के लिए। और इसमें 7 मेंबर्स थे और all the members were white Britishers. All right, so ये Simon Commission जो नाम थी वो सर जॉन साइमन के नाम पे था, और क्योंकि इसके सारे मेंबर्स ब्रिटिशर्स थे तो इसके कारण से क्या हुआ ना कि ये जब कमीशन बनाई गई तभी से इसके खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू हो गई थी इंडिया में। इसके इंडिया आने से पहले ही इंडिया में बहुत सारी प्रोटेस्ट शुरू हो चुकी थी। और जब ये 1928 में, 1928 में ये कमीशन भारत आता है, तो जब आते हैं ये भारत तो बहुत मास स्केल पे यहाँ पे हड़ताल घोषित कर दी जाती है, काले झंडे दिखाए जाते हैं और एक नारा दिया जाता है Simon go back, Simon go back, ये नारा दिया जाता है। और लाहौर में क्या होता है, लाहौर में स्टूडेंट्स लोगों ने एक बहुत बड़ी, बहुत बड़ी प्रोटेस्ट निकाली होती है और उसको लीड कर रहे होते हैं लाला लाजपत राय। तो वहाँ पे लाठी चार्ज कर दी जाती है, ब्रिटिश सोल्जर्स जो होते हैं वो लाठी चार्ज कर देते हैं सब पे। उसके बाद क्या होता है कि लाला लाजपत राय सीरियसली इंजर्ड हो जाते हैं और एक महीने के बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन इन सभी चीज़ों के बावजूद ये कमीशन अपना रिपोर्ट देने में जो है वो रिपोर्ट फाइनली सबमिट करते ही हैं और वो पब्लिश करते हैं मई 1930 को। इनका फाइनल जो रिपोर्ट होता है वो मई 1930 को ये पब्लिश कर देते हैं। और यही जो Government of India Act of 1935 आता है, कहीं ना कहीं वो Simon Commission के रिपोर्ट के ही बेसिस पे वो किया गया था। तो इस रिपोर्ट में क्या किया जाता है कि इस रिपोर्ट से ये बात पता चलती है कि डायआर्की जो Government Of India Act 1919 में इंट्रोड्यूस किया गया था उसको ये ख़त्म कर देते हैं, अबॉलिश कर देते हैं, क्योंकि बोलते हैं ये बहुत ही अनसक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट था हमारा। अगर आपको डायआर्की के बारे में जानना है तो आप मेरे previous lesson को जाके आप चेकआउट कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है और आई बटन में भी मैंने इसको डाल रखा है, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। ऑल राइट, then आगे बढ़ते हैं। Introduction of autonomous government. Provinces में इस कमीशन में कहा जाता है कि आप हर प्रोविंस को अपना एक ऑटोनोमस गवर्नमेंट बनाने के लिए अब वो पावर दे दीजिए। ऑल राइट, then इसके बाद क्या होता है कि तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज होते हैं। ये डिटेल में मैं इसमें अभी नहीं जाऊंगा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज में, क्योंकि ये हिस्ट्री का पार्ट है। तो ये जब हम लोग हिस्ट्री पढ़ेंगे उस वक्त मैं इसको डिस्कस करूंगा। आप अभी जान लो कि इस कमीशन के आने के बाद ही थ्री राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की जाती हैं। तो उसके बाद उस कॉन्फ्रेंस के बाद क्या होता है, एक वाइट पेपर इश्यू किया जाता है on constitutional reforms. Constitutional reforms पे वाइट पेपर इशू की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? जो डिस्कशन होता है इस पूरे जो कमीशन में जो भी डिस्कशन होता है उसके बेसिस पे ये की जाती है। ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा वाइट पेपर इशू की जाती है कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म पे। ऑल राइट, then इसमें एक रिकमेंडेशन होती है that incorporated Government of India Act 1935। All right, next हम लोग Government of India Act of 1935 को डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट है हमारा Government of India Act 1935। इसको हम लोग कहते हैं ये सेकंड माइलस्टोन है हमारे जो देश में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की शुरुआत होती है उसमें ये सेकंड माइलस्टोन माना जाता है। ये बहुत ही लेंदी, बहुत ही लेंदी और बहुत ही डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है और हमारा जो अभी का कॉन्स्टिट्यूशन है वो लार्जली बेस्ड है Government of India Act 1935 पे। तो इसमें 321 सेक्शंस थे और 10 शेड्यूल्स थे। All right, 321 sections and 10 schedules. तो इस, इसके थ्रू ये कहा गया कि हम ऑल इंडिया फेडरेशन बनाना चाहते हैं।
जिसमें कि प्रोविंसेस और प्रिंसली स्टेट्स को हम लोग मिला के एक यूनिट बना देंगे। ऑल राइट, ये प्रपोज किया गया इसके थ्रू। लेकिन क्या होता है कि जो ये ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने की बात की जाती है ये कभी बन नहीं पाता है। क्यों नहीं बन पाता है? क्योंकि प्रिंसली स्टेट्स जो थे वो नहीं मानते हैं इस बात को, वो अपने आप को किसी के साथ भी विलय नहीं करना चाहते हैं, किसी के साथ मिलाना नहीं चाहते हैं। इस कारण से ये जो फेडरेशन, ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने की बात कही गई वो पूरी नहीं हो पाई इस एक्ट के थ्रू। और इस एक्ट में क्या इंट्रोड्यूस किया गया, इस एक्ट में जो पावर्स हैं वो डिवाइड कर दी गई तीन लिस्ट में, फेडरल लिस्ट, प्रोविंशियल लिस्ट और concurrent list. Alright, so federal list में ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं, ऑलमोस्ट नहीं, 59 आइटम्स को रखा गया कि ये जो सेंट्रल जो गवर्नमेंट होगी वो इन 59 सब्जेक्ट्स पे लॉ बना सकती है। फिर प्रोविंशियल जो लिस्ट थी उसमें रखा गया 54 आइटम्स, जिस पे प्रोविंसेस जो थे, जैसे अभी स्टेट्स हैं उस समय उनको प्रोविंसेस कहते थे, तो प्रोविंसेस जो हैं उस 54 आइटम्स पे, सब्जेक्ट्स पे वो अपना रूल और लॉ क्रिएट कर सकते हैं। और तीसरा था कंकरेंट लिस्ट, तो कंकरेंट लिस्ट में दोनों रूल बना सकते हैं, फेडरल गवर्नमेंट भी और प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी। ऑल राइट, लेकिन जब कोई टाई होता है कॉन्करेंट लिस्ट में, जब भी ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे फेडरल ने भी इस लॉ बनाया है उस सब्जेक्ट पे और प्रोविंशियल भी, तो हमेशा फेडरल का जो लॉ है वो प्रिवेल करेगा। ये होता है इसका रूल। ऑल राइट, देन इसके बाद ये आता है कि जो भी जो बच गए सारे सब्जेक्ट्स उनको कहते हैं हम लोग रेसिड्यूरी लिस्ट और रेसिड्यूरी आइटम्स। तो उन पे जो वाइस रॉय होंगे वो बनाएंगे लॉ। ये इसके द्वारा ये प्रपोज किया किया गया ये सारे लॉज। उसके बाद क्या है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी देने की बात की गई कि हम डायआर्की सिस्टम को ख़त्म कर रहे हैं और हम अब प्रोविंशियल ऑटोनॉमी करेंगे। हर प्रोविंस में अपना एक अपना गवर्नमेंट होगा जो वहाँ चुना जाएगा और वो अपने प्रोविंस में अपने प्रोविंशियल लिस्ट के हिसाब से जो भी उनको सब्जेक्ट दिए गए हैं उस पर वो लॉ बना सकती है। ऑल राइट, सो कहीं ना कहीं ये एक अच्छा स्टेप था टुवर्ड्स अ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, ये हम देख सकते हैं यहाँ से। ऑल राइट, नेक्स्ट क्या होता है कि बाईकैमरलिज्म जो है वो आउट ऑफ जो उनके पास जितने भी प्रोविंसेस थे, 11 प्रोविंसेस थे उस समय ब्रिटिश इंडिया के अंदर, तो उसमें से क्या करते हैं ये लोग कि आउट ऑफ that 11 6 provinces में बाईकैमरलिज्म इंट्रोड्यूस किया जाता है। वो छः कौन कौन से जगह थे, तो छः प्रोविंसेस कौन कौन से थे, तो बंगाल थी, बॉम्बे था, मद्रास था, मद्रास, बिहार था, आसाम था और द यूनाइटेड प्रोविंस। ठीक है, जो भी यूनाइटेड प्रोविंसेस थे एक साइड में वो सारे थे। तो ये छः प्रोविंसेस में बाइकैमरलिज्म इंट्रोड्यूस किया जाता है। उसके बाद जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन है इसको ये लोग एक्सटेंड करते हैं इस एक्ट के थ्रू, और सेपरेट इलेक्टोरेट बनाया जाता है डिप्रेस्ड क्लास के लिए। डिप्रेस्ड क्लास का मतलब शेड्यूल्ड कास्ट के लिए एक सेपरेट इलेक्टोरेट बनाया जाता है, वुमेन्स के लिए एक अलग सेपरेट इलेक्टोरेट बनाया जाता है और वर्कर्स के लिए एक अलग सेपरेट इलेक्टोरेट बनाई जाती है इस एक्ट के थ्रू। और आपको पता ही होगा कि इसके बाद ही वो जो जो आप लोग इससे पहले ही, इनफैक्ट इससे पहले ही ये जो डिप्रेस्ड क्लास की इशू थी इससे पहले ही शुरू हो चुकी थी, जो बाबा साहेब अंबेडकर थे उस समय, और जो पूना पैक्ट हुआ था उनके और महात्मा गांधी के बीच में, वो मैं हिस्ट्री के ही क्लास में आपको एक्सप्लेन करूँगा वो सब सारी क्या चीज़ें थी। तो वहीं से ये सब चीज़ रिलेट होता है, ये सब चीज़ें साइड बाय साइड पॉलिटिक्स भी वहीं पे चल रहा होता है और हिस्ट्री पार्ट भी वहीं पे चल रही होती है। ठीक है, तो ऐसे रिलेट करके आप लोग अगर पढ़ने की कोशिश कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी चीज़ें। फिर इस एक्ट के थ्रू इंडिया में Reserve Bank of India establish करने की बात की गई है, establishment of Reserve Bank of India. Then Federal Public Service Commission जो सेंटर लेवल पे होगा, Provincial Service Commission, Public Service Commission जो प्रोविंशियल लेवल पे होगा, और एक ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन जो अगर एक से एक ज़्यादा स्टेट अगर चाहें तो मिल के एक ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन भी बना सकते हैं, ऐसा भी प्रोविज़न इस एक्ट के थ्रू लाया गया। फिर एक फेडरल कोर्ट स्टैब्लिश करने की बात की गई जो कि स्टैब्लिश हुआ 1937 में। ऑल राइट, ये याद रखिएगा जो फेडरल कोर्ट बनाने की बात की गई वो 1937 में स्टैब्लिश हो गया था। नेक्स्ट हम लोग government Indian Independence Act of 1947 को चेक करेंगे। तो finally Indian Independence Act of 1947, हम आज़ादी की ओर बढ़ गए। तो होता ये है कि फरवरी ट्वेंटियथ को 1947 में, ट्वेंटियथ फेब को 1947 में British Prime Minister Clement Attlee वो डिक्लेयर करते हैं कि ब्रिटिश रूल इन इंडिया जो है वो थर्टीएथ जून 1948 को एंड हो जाएगा। 1948 को एंड कर दिया जाएगा। कौन करते हैं? British Prime Minister Clement Attlee. वो डिक्लेयर करते हैं कि British rule in India would end by June thirtieth 1948।
देन इसके बाद क्या होता है, जो मुस्लिम लीग थी वो प्रोटेस्ट करना शुरू कर देती हैं, एजिटेशन करना शुरू कर देती हैं और डिमांड करती हैं पार्टीशन के लिए कि हमें एक अपनी अलग कंट्री चाहिए, मुस्लिम डोमिनेटेड कंट्री चाहिए। ऑल राइट, सो उसके बाद क्या होता है कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो क्लियरली ये बात कह देती है कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम की जाएंगी by the Constituent Assembly of India, वो सिर्फ उसी पार्ट पे, कंट्री के उसी पार्ट पे लागू होंगी जो इंडिया के साथ रहना चाहती हैं, जो नहीं रहना चाहती उस पे ये लागू नहीं होंगी। और फिर बाद में क्या है कि थर्ड जून को 1947 में जो उस समय के वाइस रॉय थे लॉर्ड माउंटबेटन, वो एक फेमस प्लान लेके आते हैं जो हम लोग जानते हैं किस नाम से है, माउंटबेटन प्लान। और यही प्लान था partition of India, partition of India का प्लान था ये माउंटबेटन प्लान। तो इस प्लान में, इस प्लान को कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों मान जाती है और उसके बाद पार्टीशन का रास्ता साफ हो जाता है। और आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि जो पार्टीशन होता है तो वो जो पार्टीशन लाइन बनाई गई वो किनके द्वारा बनाई गई और वो जो भारत में आए थे तो किस वक्त में वो आए थे, ये सब आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हम आगे बढ़ते हैं और फीचर्स को देखते हैं Indian Independence Act 1947 की। तो इसके बाद क्या होता है, ब्रिटिश रूल एंड हो जाती है भारत में और भारत को पार्टीशन कर दिया जाता है into two independent dominion states. यहाँ पे माफ़ करिएगा गलती से टू डोमिनियन स्टेट्स लिखा गया है, ये टू इंडिपेंडेंट डोमिनियन स्टेट्स में इसको पार्टीशन कर दी जाती है। फिर क्या होता है कि जो वाइसरॉय थे उनके पोस्ट को एबॉलिश कर दिया जाता है और गवर्नर जनरल का पोस्ट फिर से आ जाता है पावर में। फिर से इसको इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है कि गवर्नर जनरल होंगे जो कि ब्रिटिश किंग अपॉइंट करेंगे और वो काम करेंगे on the advice of the cabinet. जो अभी जो प्रेजेंट में जो कैबिनेट है भारत में, वो जो, जो भी रिकमेंड करेगी अपने गवर्नर जनरल को, वो वैसे ही एक्ट करेंगे। ऑल राइट, देन ये जो है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को भी एबॉलिश कर दिया जाता है यहाँ से। ऑल राइट, देन ट्रांसफ़र की जा, कर दी जाती है उनकी सारी functions to the secretary of state for Commonwealth affairs. Commonwealth affairs के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को secretary of state for India की सारी पावर्स ट्रांसफ़र कर दी जाती है और उस पोस्ट को अबॉलिश कर दिया जाता है ऑल टुगेदर। ठीक है, देन उसके बाद होता है क्या कि सारी प्रिंसली स्टेट्स को फ्रीडम मिल जाती है, फ्री कर दिया जाता है उनको कि आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लीजिए कि आपको किसके साथ जाना है, आप फ्री रहना चाहते हैं या इंडिया में रहना चाहते हैं या आप पाकिस्तान के साथ मिलना चाहते हैं। ऐसा उनको फ्री रख दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है कि आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लें। ऑल राइट, और जो भी उन पे जो रूल्स रेगुलेशंस जो भी इम्पोज किए गए थे सारे प्रिंसली स्टेट्स पे बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट, वो सब कुछ हटा दी जाती है। ऑल राइट, देन ये एक रूल बनाया जाता है कि जो government of India act of 1935 थी, उसमें जो भी सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस जो लॉज दिए गए थे, जो लॉज बनाए गए थे, उसके अनुसार जब तक हमारा अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं फॉर्म हो जाता है तब तक देश में सबको उसी लॉ के हिसाब से गवर्न किया जाएगा। तो ये पॉइंट वही बताता है कि governance by government of India act 1935। Then governor general of India and provincial governor, ये जो है इनको बना दिया जाता है constitutional head of the state या nominal head of the state. Province में गवर्नर को और सेंटर में गवर्नर जनरल को नॉमिनल हेड बना दिया जाता है उस पर्टिकुलर स्टेट का। उसके बाद आज़ादी के बाद, आज़ादी जब हमें मिल जाती है तो लॉर्ड माउंटबेटन बनते हैं हमारे first governor general of new dominion of India. जो न्यू डोमिनियन ऑफ इंडिया बनती है उसके फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन बनते हैं? लॉर्ड माउंटबेटन। और हमारे जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, उनको लॉर्ड माउंटबेटन ही शपथ ग्रहण करवाते हैं प्राइम मिनिस्टरशिप की। ऑल राइट, देन यहाँ पे आके हमारा Historical Background जो है वो कंप्लीट होता है। और अब हमारा, हमारे वाई पार्ट का आंसर देते हैं कि क्यों हमें कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत पड़ गई। तो अभी तक जो हमने डिस्कस किया उसमें हम क्या देखते आए कि हम लोग बहुत हमारे, हमारे ऊपर बहुत ही अलग-अलग तरह के लॉज रूल्स इम्पोज किए गए जो कि इंडियन फ्रेंडली नहीं थे, और गवर्नमेंट जैसे चाहती थी, ब्रिटिशर्स जैसे चाहते थे कि उनको जिस चीज़ से फ़ायदा होता था वही लॉ वो बनाते थे और हम पे इम्पोज कर देते थे। तो हम लोग बहुत ऑप्रेस्ड फील करते थे इस कारण से। तो हमें चाहिए था कि हमारा जो हमें आज़ादी मिले तो वो किसी और के लॉज पे हम ना चलें। इस कारण से हमें अपना सेट ऑफ रूल्स बनाना था, इसलिए हमने Constitution of India बनाई। एंड Constitution of India में ही ये लिखा हुआ है we the people of India and, uh, so on and so forth. All right, तो ये हमारे वाई पार्ट का आंसर था। अब नेक्स्ट हम लोग मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट जो हमारा जो लेक्चर होगा वो सब मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कैसे कैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, किनका क्या रोल था, कौन से कमिटीज़ बनी, All right, then please do subscribe the channel and uh, like the videos, and if you have any queries please comment down in the comment section and do share with your friends. Thank you very much.